Hello friends, welcome to another video. इस वीडियो में हम unit 3 Word Processing का सेशन नंबर 3 managing footers पढ़ने वाले हैं। I know I know sorry, मैं इस बार लेट हूँ थोड़ा सा वीडियो डालने में। कुछ टेक्निकल इश्यूज़ थे जिनकी वजह से मैं लेट हो गया हूँ वीडियो अपलोड करने में, बट वो टेक्निकल इश्यूज सॉल्व हो चुके हैं एंड फ्रॉम now onwards आपको रेगुलर वीडियोस मिलती रहेंगी और जल्द जल्द मिलती रहेंगी। तो हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। पिछली वीडियो की अगर हम बात करें उसमें हमने Session 2 managing Headers के बारे में पढ़ा था। Headers के बारे में हमने पढ़ा था कि Headers होते क्या हैं। उसी के साथ में मैंने थोड़ा सा introduction दिया था footers के बारे में। तो अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं इस चैनल पे, आपने वो पह-, पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो मैं लिंक डाल रहा हूँ नीचे, आप उस वीडियो को देखना और उसके बाद फिर इस वीडियो को कंटिन्यू करना ताकि आपको footers के बारे में अच्छे से नॉलेज हो जाए और आप आगे सीख पाओ। तो managing footers में हमें ज़्यादा डिटेल में कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हमने देखा था हम डबल क्लिक करते हैं हेडर सेक्शन पे जाके तो वहाँ पे हेडर के ऑप्शंस खुल जाते हैं, डिज़ाइन टैब ओपन हो जाता है। उसी तरह से यहाँ पे फुटर में भी है कि आप डायरेक्ट फुटर जग-, फुटर की जगह पर जाके डबल क्लिक करो। डबल क्लिक करते से ही आपको क्या मिलेगा, डिज़ाइन टैब मिल जाएगा। डिज़ाइन टैब में जाएंगे, आपको वहाँ पे फुटर का ड्रॉप डाउन मेन्यू मिलेगा। उस फुटर के ड्रॉप डाउन मेन्यू पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो you will see multiple options कि आप आपका फुटर कैसा चाहते हैं, टेक्स्ट वाला चाहते हैं, पेज नंबर वाला चाहते हैं, जो भी चीज़ें आप चाहते हैं वो सारी चीज़ें आप उसमें से वहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो this is how you will add a footer. Now आपने फुटर तो ऐड कर लिया, लेकिन अब आप फुटर में चाहते हो कि आप पेज नंबर लिखो, date and time लिखो, या फिर और कुछ फ़ोटोज़ वगैरह इंसर्ट करना चाहो, तो वो सारी चीज़ें जो हैं उन सब चीज़ों से हमारा वर्ड फाइल या फिर कोई भी फाइल जो होती है वो मोर अट्रैक्टिव बनती है। अगर मैं बुक लिख रहा हूँ तो फुटर अगर होगा तो वो अट्रैक्टिव दिखेगी, वहाँ पे रीडर को पेज नंबर रीड करके आंसर ढूंढने में, पेज ढूंढने में बहुत आसानी होती है। तो ये सारी चीज़ें हेल्पफुल होती हैं, तो इसीलिए हम फुटर में पेज नंबर वगैरह डालते हैं। तो जैसा कि हमने हेडर में देखा था कि जब हम हेडर में डालना चाहते हैं तो हम हेडर सेक्शन पर डबल क्लिक करते हैं, डिज़ाइन टैब में हेडर एंड फुटर ग्रुप के अंदर हमको सारे ऑप्शंस दिख जाते हैं, पेज नंबर और वो सब। तो वही चीज़ सेम हम यहाँ करेंगे कि फुटर सेक्शन में क्लिक करेंगे, फुटर सेक्शन में क्लिक करके डबल क्लिक करके आपको डिज़ाइन टैब मिलेगा, उसमें जाएंगे, डिज़ाइन टैब में डायरेक्ट आपको वहाँ पे हेडर फुटर ग्रुप में सेम चीज़ें मिल जाएंगी, जहाँ पे आपको फुटर के अंदर पेज नंबर डालना है या फिर date and time डालना है। तो ऑल दीज थिंग्स आप वहाँ से आसानी से ऐड कर सकते हो। तो सेम चीज़ें हैं managing हेडर जैसी ही। तो अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न हो रहा हो इस वीडियो में, मैंने डिटेल में कवर नहीं किया है जस्ट बिकॉज कि यहाँ पे आपका जो सेम कंटेंट आएगा पूरा। जो आपका managing हेडर में था वो सेम कंटेंट managing फुटर में भी आ रहा है, इसीलिए मैंने यहाँ पे वीडियो बढ़ाने से कोई मतलब नहीं है, अननेसेसरी बढ़ाने से कोई मतलब नहीं, तो मैंने यहाँ पे इसको कंटेंट लिमिटेड रखा है। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो managing हेडर वाले सेक्शन में जाके आप पूरी वीडियो प्रॉपरली देख सकते हो, और वहाँ से समझ में नहीं आए तो आप कमेंट में पूछिएगा, मैं कमेंट में बिल्कुल रिप्लाई करूँगा। आपको कोई डाउट होगा तो मैं उसको सॉल्व करूँगा। And this was the video. Next video में हम managing स्टाइल्स के बारे में पढ़ेंगे, तो managing स्टाइल्स के बारे में प्रिपेयर रहना पढ़ने के लिए, जल्द ही वो वीडियो अपलोड होगी क्योंकि अब इश्यूज सारे रिजॉल्व हो चुके हैं और रेगुलरली अपडेट होता रहेगा, आपके पास वीडियोस आती रहेंगी। Thank you for watching the video and please like, share and comment.